जो मस्कुलर टिश्यू होता है, इनमें जो सेल्स होती है, चाहे वो कोई भी टाइप हो इस मस्कुलर टिश्यू का, हर किसी टाइप में जो सेल्स होती है वो लॉन्ग होती है, इसीलिए इसको हम बोलते हैं मस, इनके सेल्स को हम बोलते हैं मसल फाइबर। तो जो पहला मस्कुलर टिश्यू है जिसको हम बोलते हैं स्ट्रेटेड मसल्स, स्ट्रेटेड मसल्स और स्केलेटल मसल्स, ये वो मसल्स हैं जो बोन्स के साथ अटैच होती है। याद रख लीजिए, मैंने पहले टेंडन में जब पढ़ाया था कि टेंडन एक ऐसा टिश्यू है जो कनेक्ट करता है मसल्स को टू बोन्स। वो किन मसल्स को बोन्स के साथ कनेक्ट करता है? वो करता है स्ट्रेटेड मसल्स को या स्केलेटल। स्केलेटल का मतलब है जो स्केलेटल सिस्टम के साथ कनेक्टेड होता है। तो अगर हम इन मसल्स का स्ट्रक्चर देखेंगे, चूंकि मैंने यहाँ पे बताया कि कोई भी मसल सिस्टम हो वहाँ पे सेल्स लॉन्ग होती हैं, ऐसे वो लॉन्ग होती हैं। और जब मैं इसको हाई रेजोल्यूशन पे देखता हूँ, एक सेल को अगर मैं हाई रेजोल्यूशन पे देखता हूँ तो मुझे क्या दिखाई देता है, यहाँ पे इसको डार्क एंड लाइट बैंड्स होते हैं ऐसे। जब मैं एक सेल को माइक्रोस्कोप में देखता हूं तो मुझे एक तो ये डार्क बैंड दिखता है, दूसरा ये वाला लाइट बैंड, लाइट बैंड दिखता है। तो ऐसे मसल सेल्स को हम बोलते हैं स्ट्रेटेड मसल्स। ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? जहाँ पे बोन्स के साथ ये अटैच होते हैं वहाँ पे ये फॉर एग्जांपल हम बोलेंगे लेग्स या आपके आर्म्स के, जो आपके ये जो बाइसेप्स का रीजन होता है वहाँ पे ये आर्म्स के साथ जुड़े होते हैं स्ट्रेटेड मसल्स। इनमें खास बात क्या है, क्योंकि ऑल मसल्स में लॉन्ग सेल्स होती है, इनमें डार्क बैंड होता है और लॉन्ग बैंड होता है। इन सेल्स का फंक्शन क्या है, ये सेल्स मूवमेंट में करती है हेल्प। यानी फॉर एग्जांपल जब आप चलते हो, ये एक्चुअली मसल्स मूवमेंट में आती है और वही मसल्स चूंकि ये बोन के साथ अटैच्ड है, ये बोन को भी मूवमेंट में लाती है और इस वजह से आप चल पाते हो। दूसरा है स्मूथ मसल्स, स्मूथ मसल्स। तो स्मूथ मसल्स वो मसल्स होते हैं, इनका नाम स्मूथ इसलिए पड़ा है क्योंकि इनमें वो लाइट और डार्क बैंड्स नहीं दिखते हैं। अगर मैं इनको माइक्रोस्कोप में देखता हूं तो ये मुझे ऐसे कुछ दिखाई देते हैं।
ऐसे दिखाई देते हैं। इनमें लॉन्ग फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं और ये यूनिन्यूक्लिएट होते हैं। इनमें एक ही न्यूक्लियस होता है, ऐसे मसल्स ये होते हैं। तो ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं ये स्मूथ मसल्स? ये जो हम देखते हैं हमारी फूड पाइप या जो आ, हमारा जो विसरल ऑर्गन्स हैं, जस्ट लाइक लंग्स हैं, जो इनका मस्कुलर टिश्यू जो होता है, जो स्पॉन्जी जैसा आपको दिखता है, सॉफ्ट दिखता है लंग्स का वो मसल्स, वो ऐसे ही सेल्स का बना होता है जिसको हम बोलते हैं स्मूथ मसल्स। ठीक, ये भी कंट्रैक्ट करते हैं जैसे बाकी मसल्स कंट्रैक्ट करती है, लेकिन इनकी वजह से बोन्स मूवमेंट में नहीं आती है। फॉर एग्जांपल हम जब खाना खाते हैं तो हमारे फूड पाइप में जो खाना जब नीचे नीचे उतरता है तो ये जब मसल्स मूवमेंट में आती है, इसको हम बोलते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। यानी जब आप खाना डालते हो फूड पाइप में तो फूड पाइप में जो ये स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होते हैं ये कंट्रैक्ट में ऐसे आते हैं, इसकी वजह से क्या होता है तो ये जो फूड होता है नीचे नीचे उतरता है, इसको हम बोलते हैं smooth muscles. Last is cardiac muscle. Cardiac muscle, cardiac muscles वो मसल्स हो गई जो हार्ट में प्रेजेंट होती है। हार्ट में जो मसल्स प्रेजेंट होती है इनको हम बोलते हैं कार्डियक मसल्स। तो इनका स्ट्रक्चर अगर हम देखेंगे, ये ब्रांच्ड, बहुत सारी फाइबर्स आपस में जुड़ी होती हैं, ऐसे बहुत सारे फाइबर्स आपस में जुड़े होते हैं ऐसे। ये ब्रांच्ड भी होती है ऐसे। ये हार्ट में प्रेजेंट होती है, क्योंकि मसल सेल्स का काम ही है कंट्रैक्ट करना, इसलिए ये भी कंट्रैक्ट में आ जाते हैं और हार्ट इससे पंप होता है। और लास्ट जो हमारा अब टिश्यू सिस्टम रहता है वो है nervous tissue. Nervous tissue, nervous tissue वो टिश्यू है जो हमारे ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड तक सिग्नल या स्टिमुलस लेता है और वो वहाँ से रिस्पॉन्स लाता है। अगर हम नर्वस टिश्यू का जो सेल्स देखेंगे, जो हर कोई सेल होती है उसका स्ट्रक्चर सेम होता है ऐसे।
ये जो ये वाला पोर्शन है, ये इसको हम बोलते हैं साइटॉन, इसको हम बोलते हैं एक्सॉन। ये नर्व सेल का स्ट्रक्चर है और इसको हम बोलते हैं नर्व एंडिंग्स। इस टिश्यू सिस्टम का क्या काम है? ये मैसेज ले जाती है ब्रेन तक और वहाँ से रेस्पॉन्स लाती है कि क्या करना है या ब्रेन क्या वहाँ से रेस्पॉन्स देता है। तो क्या होता है, मैसेज यहाँ से आ जाती है, जाती है यहाँ, फिर यहाँ से निकलेगी, फिर दूसरे नर्व में जाएगी, फिर तीसरे नर्व में जाएगी, अल्टीमेटली वो पहुँचती है ब्रेन तक और ब्रेन वहाँ से रेस्पॉन्स देता है वापस कि क्या करना है या आप क्या कर रहे हो, कोई चीज़ कैसा है, जो भी रेस्पॉन्स होगा। This was whole about the tissue system uh, in plants and animals. Hope you will focus on these uh, uh, topics so that you can uh, understand it better. Thank you.